हेलो एवरिवन, लक्षया प्रोपर्टे यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है जैसे कि आप सभी को पता है, हम प्रोपर्टी सेक्टर की वीडियो वो चाहे रेजिदेंशिल प्रोपर्टी हो या कमेशिल प्रोपर्टी हो या एक्रिकल्चर लेंड हो उसकी वीडियो बना करके वहां का जो ग्राउंड रूख है वो हमाँ हम आपको वीडियो के मादम से अपने इस यूटूब चैनल पर दिखाते हैं और हमारा मकसद ये है कि आपको घर बैठें, एक बार वो प्रोपर्टी वीडियो के मादम से देखने से काफी सारा आइडिया लग जाता है कि जैसी प्रोपर्टी आप सर्च कर रहे हैं, क्या ये प्रोपर्टी वैसी ही है अगर आपको वो प्रोपर्टी पसंद आती है घर बैठे बैठे, तो आप हमारे डिस्क्रेप्सर में दिए गए मुबाइल नमर से संप्रक करके उस प्रोपर्टी की साइट विजिट आप कर सकते हैं, अगर वो प्रोपर्टी आपको पसंद आ जाती है तो प्रोपर्टी के ओनर को हम ओफिस में बुला करके आपकी face to face meeting करवा करके आपकी fair deal को match work करवाने में हर सम्भोग प्रयास करते हैं तो वीडियो को ज्यादा लंबी नए हो सके आपका time waste नए हो क्योंकि सबी का time बहुत किमती है तो हम आज के topic पर आते हैं कि हम रोतक और बहादूरगर सीटी के अंदर property की deal करते हैं या deal करवाते हैं तो रोतक और बादूरगर सीटी के अंदर जो भी property में invest करना चाहता है उसके लिए ये वीडियो बहुत important होने वाली है investor के लिए आज मैं special ये वीडियो आपके सामने बनाना चाहता हूं कि investor को सबसे पहले क्या होता है जो broker होता है उसके उपर trust करके चलना पड़ता है तो आपके relation में या आपके संपरक में आपके circle में ऐसा broker होना चाहिए जो आपको market price पर property buy करवाए very important topic है market price पर property को buy करवाए दूसरा property latest में आपको काफी सारे point ध्यान में रखने होते हैं सबसे पहले property की location क्या है या तो property में रोड पे हो अगर आप commercial property सार्च करते हैं तो property में रोड पे हो दूसरा property wider रोड पे हो तीसरा वहां का जो रोड का आवागमन है ट्राफिक वो ज्यादा हो अगर आप agriculture land में invest करना चाहते हैं तो वो property रोड पर फरण हो very important दूसरा अगर आप residential property चाहते हो तो उसमें काफे सारे point आपको ध्यान में रखने की जरूर पड़ती है सबसे पहले कि वहां का जो environment है क्या आपके रहने के लाइक है अगर अच्छा environment है तो रोड की चोड़ाई क्या है प्रोपर्टी का फेस क्या है प्रोपर्टी का फ्रंट कितना है प्रोपर्टी की depth क्या है क्या प्रोपर्टी पार्क फेस है क्या प्रोपर्टी सन फेस है क्या आप corner प्रोपर्टी आपको पसंद है तो काफी सारी सीजे हमें ध्यान में रखने होती है उसके बाद क्या प्रोपर्टी के डोकुमेंट फेर है क्या प्रोपर्टी का ओनर सिंगल है या फिर जोइंट में है या काफी सारे ओनर है कई बार ऐसी प्रोपर्टी नौलिज में आती है कि जो प्रोपर्टी का ओनर है वो बगवान को प्यारा हो चुका होता है और उसके जो नौमिनी है वो उसके ओनर होते हैं उस प्रोपर्टी में काफी सारी प्रेशानिया फ्येस करने पड़ती हैं दोकुमेंट पॉर्मल दिस के लिए तो एक ये चीज भी वेर इंपोर्टेंट है नौलिज में रखने के लिए उसके इलावा डोकुमेंट की जो चैन है क्या वो दो से तीन चैन की डोकुमेंट ऑउनर के पास है क्या प्रोपर्टी अपरूट है क्या प्रोपर्टी की प्रोपर्टी आईडी बनी हुई है रजिस्ट्री इंतकाल है ये सारी चीज आपको ध्यान में रखकर प्रोपर्टी लेने चाहिए उसके बाद हम देखते हैं प्रोपर्टी का प्राइज क्या है क्या प्रोपर्टी का जो प्राइज है वो मार्केट रेट पर आपको मिल रहा है अगर मिल रहा है तो आप डील करिए अगर नहीं मिल रहा है तो डील मत करिए लक्षे प्रोपर्टी अपने इस यूटूब चानल के मात्यम से आप सभी तक ये मेसिज देना चाहती है कि हम सिर्फ ब्रोकेज के उपर काम करते हैं हम बिल्कूल फेयर डील मैचोर करवाते हैं हम दोनों पार्टियों को फेस टू फेस मीटिंग करवा के प्राइस फिक्स करवाते हैं और आपको घर बैठे डोकूमेंट फॉर्मिल्टीज मिलेगी बस एक से दो बार आपको डोकूमेंट फॉर्मिल्टीज के लिए आना पड़ेगा रौतक सीटी और बादूर के सीटी के अंदर प्रोपर्टी सेक्टर में वो चाहे रेजिदेंशल प्रोपर्टी हो, कमर्शल प्रोपर्टी हो या एगरिकल्चर लेंड हो आप किसी भी प्रोपर्टी में डील करना चाहते हैं या प्रोपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हमारे दिये गए नमर से आप संप्रक करके प्रोपर्टी इन्फोर्मेशन ले शकते हैं और प्रोपर्टी का विजिट करके आप अपनी मन पसंद की प्रोपर्टी बाई करके अच्छा profit book कर सकते हैं मैं आप सभी के लिए ये कामना करता हूँ कि आप property में जहां भी invest करें आप एक अच्छा margin book करें चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आगे भी हम ऐसे ही important वीडियो आपके सामने share करते रहेंगे इसके लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बैल आइकन के बटन को तब न न बोले वीडियो के अंतक बने रहने के लिए आपका बहुत धन्यवाद